दोस्तों, एशिया कप 2023 के सुपर फोर का ब्लॉकबस्टर मैच आज भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जा रहा है और इस मैच में यहां पे Points Table में काफी बड़ा बदलाव देखने को मिला। तो आज के इस वीडियो में हम आपको एशिया कप 2023 के सुपर फोर का नया Points Table बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि कौन सी दो टीमों के बीच फाइनल खेला जाएगा। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप एशिया कप का नया पॉइंट टेबल मैच खत्म होने के बाद सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एशिया कप 2023 के सुपर फोर का नया Points Table बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि एशिया कप 2023 के सुपर फोर में आज का सुपरहिट मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जा रहा है और इस मैच में पाकिस्तान की टीम ने टॉस जीत करके पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और जब भारत की टीम बल्लेबाजी करने आई और टीम इंडिया का स्कोर यहां पे डेढ़ सौ से ऊपर का था, उसके बाद बारिश आ गया और अब इस मैच को यहां पर से रिजर्व डे के लिए कंटिन्यू कर दिया गया है, यानी कि अब ये मैच यहां पे 11 सितंबर को दोपहर तीन बजे से स्टार्ट होगा, यानी कि रिजर्व डे में अब ये मैच जा चुका है। तो आइए जानते हैं एशिया कप 2023 के सुपर फोर के नए Points Table को। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे कि पॉइंट टेबल में चौथे स्थान पे आखिर कौन सी टीम है। तो चौथे स्थान पे है बांग्लादेश की टीम और बांग्लादेश ने एशिया कप 2023 के सुपर फोर में अभी तक टोटल दो मैच खेले, जहां पे पहले मैच में बांग्लादेश को पाकिस्तान ने हराया था और अब दूसरे मैच में श्रीलंका ने भी बांग्लादेश को हरा दिया। तो अभी बांग्लादेश की टीम टोटल दो में से दोनों मैच हार जाने के चलते जीरो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है और बांग्लादेश का net run rate currently minus में चल रहा है और बांग्लादेश की टीम एशिया कप 2023 के फाइनल से बाहर हो चुकी है, यानी कि बांग्लादेश अब फाइनल में नहीं जा पाएगी और ये टीम सुपर फोर में अपना अंतिम मैच भारतीय टीम के खिलाफ खेलेगी, जो कि बहुत ही बड़ा मैच होगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पर एशिया कप इतिहास की सबसे सफल टीम यानी कि सात बार की चैंपियन रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारत की टीम। और भारत की टीम ने एशिया कप 2023 में अभी तक किसी भी मैच में पार्टिसिपेट नहीं किया है सुपर फोर में। आज वाला मैच टीम इंडिया जरूर खेल रही थी, लेकिन इस मैच को अब रिजर्व डे की तरफ
ले जाया गया है, यानी कि ये मैच कंटिन्यू नहीं हो पाया। तो अब इस मैच का रिजल्ट आपको रिजर्व डे के दिन देखना पड़ेगा। तो अभी टीम इंडिया को आप बिना मैच खेले ही कंसीडर कर पाओगे, क्योंकि टीम इंडिया का मैच पाकिस्तान से कंप्लीट नहीं हुआ है। ये मैच 11 सितंबर को कंप्लीट होगा। तो फिलहाल भारतीय टीम जीरो में से जीरो मैच जीत करके जीरो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में तीसरे स्थान पे है और टीम इंडिया का नेट रन रेट प्लस में है। और टीम इंडिया अभी जो पाकिस्तान से मैच खेल रही है उसमें इनका कंडीशन काफी बढ़िया है और मेरे अकॉर्डिंग भारत की टीम जीत भी सकती है। आपके हिसाब से भारत पाकिस्तान के रिजर्व डे वाले मैच में कौन सी टीम जीतेगी, उस टीम का नाम कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पे है श्रीलंका की टीम और श्रीलंका ने एशिया कप 2023 के सुपर फोर में अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक मैच खेला और इस मैच में श्रीलंकाई टीम ने बांग्लादेश को हरा दिया। तो इस वजह से श्रीलंका टोटल एक में से एक मैच जीत जाने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में दूसरे स्थान पे है और श्रीलंका का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव सात के आसपास है और श्रीलंका की टीम को यहां पर से पॉइंट टेबल के टॉप टू में फिनिश करके फाइनल में जाने के लिए कम से कम भारत या फिर पाकिस्तान में से किसी एक टीम को हराना पड़ेगा, उसके बाद ही श्रीलंका फाइनल में जा पाएगी। वहीं पॉइंट टेबल टॉपर के बारे में बात करें तो यहाँ पे है बाबर आजम की कप्तानी वाली यानी कि पाकिस्तान की टीम और पाकिस्तान एशिया कप के सुपर फोर में अभी तक सिर्फ एक मैच खेला जो कि बांग्लादेश के खिलाफ इन्होंने खेला है और इस मैच में इन्होंने बांग्लादेश को हरा दिया। तो अभी पाकिस्तान की टीम टोटल एक में से एक मैच जीतने के चलते दो अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप पे है और पाकिस्तान का net run rate plus one point zero five one है और पाकिस्तान को फाइनल में जाने के लिए या तो रिजर्व डे में भारत को हराना पड़ेगा या फिर अपने अंतिम मैच में श्रीलंका को हराना पड़ेगा, उसके बाद ही पाकिस्तान की टीम एशिया कप 2023 के पॉइंट टेबल के टॉप टू में फिनिश करके फाइनल में अपना स्थान पक्का कर पाएगी। तो आपके हिसाब से एशिया कप 2023 का फाइनल कौन सी दो टीमों के बीच होगा, दोनों टीमों का नाम कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।